कि अज़ाए चल बाग यहां से अज़ाए चुछ करके ले गया है चुड़ाना है केस एरिया से उठाया इसी एरिया से हमारी एरिया से गाड़ी उठाने की हमत किस ने की भाई बात कर रहा हूं ना कोई हमारी गाड़ी सीज करके लेकी गया है भाई क्या एरी गाड़ी को भी सीज कर दिया किस ने मेरी गाड़ी को सीज किया है ए रैकी थलवार निकाल यहां सीजर कौन है तो किसको पता है भाई मै मैं बताता हूँ आए एक्सकेज़ मी भाई यह प्लास्टिक सीजर है और यह स्टील सीजर है और यह नॉर्मल सीजर है बस यह एक अब अबनॉर्मल क्य동ी वह क्या करें ताइम ही नहीं चल रहा वह कोई सीजर स्अ व क्या होता भाई गाड़ी उठा ले जाते हैं ना उन्हें सीजर कहते है ये काम तो हमारे भी बंडर करतें आड Wil गाड़ी को लिगल तरीकेश Move Cobra चोर को अणि आठभी सै गाड़े आठ अठ ये दानी लेना, कबर भी है देखना, अरे आराम से ले सकता है, तुम मेंसे कौन सी जर है? यहां सीजर कोन है, पता नहीं, तु है क्या? नहीं मैंनी हूँ, तु सीजर है क्या? ले बीने के लिए किलाउस, नहीं में नहीं हूँ, तुम मैं नहीं में विए, नहीं में विए झालाइभर जब लकयां क्यां क्यास जया है क्यात्य है तुम मैं zmian बुआ करें एक बाहिए दिद करें पारा कि आया करें नव में अर्ड़ नव रख़ा है कि आया है तो बातलो कि वो कुप पारा कार में नव मुट है गुरू, वो बचके निकल जाएगा गुरू, अगर वो बचके या तो हम नहीं बचेंगा गुरू, गुरू, चलो उसे छोड़ना नहीं है गुरू, चलो, गुरू, मेरी बात सुनो, गुरू, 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 गुरू हा लाइगा वाइगा सीWest हूएगा रदेने लुट ओर भराइगा हा अा अा ंा राव अशया हा जए ऽेस लुट सिर्धी तरक्का राभूजा हाथ मतलगाना सर गुड्मोर्निंग सर सर वेलकम ओफिसर कंग्राचुलेशन्स थेंक्यू सर ओफिसर्स हमारे डिपार्टमेंट के लिए बहुत ही चैलेंजिंग बलराम के केस की इन्वेस्टिकेशन करने के लिए स्पेशली क्राइम ब्रांच से अपॉइंट होकर आये हैं मोस्ट एफिशेंट डैनेमिक यंग ओफिसर मिन्स्टर धर्मेंद्र क्यों बे मेरी गाड़ी सीज करेगा तेरी इतनी हिम्मत अब हमने तुझे सीज कर लिया है तुझे बचाने के लिए कौन आता है मैं भी देखता हूँ तेरी तो यजी यष यजबगा मोटादव यजफ यजफ यजझे यजफ यजफ यह क्रेजी क्रेजी मैं हूँ क्रेजी बड़े बड़े की कर्दू छुक्ती जो ही आया सामने मेरे दर पे उसके पड़े जमेले सरवर फुटेगा सामने न आ जितना गूर है अब टूटेगा मान मेरा कहना भाग जा सभी चल भी न पाएगा पैरो पे कभी तोड़के हाद पैर रख दूगा रे मैं हूँ बड़ा क्रेजी पंगा न ले आँ है किस तो अधार यहां काम करने वाले सबी सीजर्स का मैं एकलाओथा फानाओष्यूजजदार्ण दूटेश्ट थैज्जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजर्स ए वे वेंगे जी बाइ अपना सीजर सतीश आई सीउ में है उसकी जगह पर किसी अच्छे सीजर को ढूड़ो मेरी नजर में एक है भाई नियत और ताकत दुनों में नंबर वन है उसका नाम क्या है इसका नाम क्या है उसका नाम ही सीजर है ठीक है उसको बुला नमस्ते सर नमस्कार सीजर लुक में गट्स है आउट लुक में कॉन्फिडेंस है गट्ट डेर सो गारियां सीज कर पाओगे तू कि अइसके कमर डेख दॉड़ मेंस की तरह है उसके पैर देखना कॉंटे सा की तरह हैं ए चमनी तू कभी नहीं सुधरने वाला जब देखो चमनी गिरी करता रहता है जब देखो लाटब काता रहता है जब देखो सब लोग बैठो स्पार्ट अंदरबेट चलो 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 कर च कर समय है जब देखो occasions कि वाली कि दोitudes तो हूदक सί प्र कि दो देख रहे हो इने गुरू, कार को बार बना कर अंदर ही मज़े कर रहे हैं यह लोग गाड़ी आगे ले जाने के लिए को कर अगे कार से बाहर निकल अंग गाड़ी पे लौन है छल बाहर निकल क्यों अब तू कोन है क्या तेरी मा बहन पुरी फैमिली है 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 बज्दर से बाइवा जाए दिए और लोस्टा रोस्टाइए ने ने बस बचर दो बचैए है हॉई हाई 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 तेरी माँ बहन मतलब मेरी भी माँ बहन है गुरू अरे मुझे फसा कर कहा चला गया शुक्र भाई बच गया अपन अमे तू कॉन है बेर मुझे क्यू माँ आता हूं आज कुछ नहीं काऊंगा तुम लोग जी मिल गए यहां पे है चलता हूं हेलो डेंटेस्ट अरे दो दांट तूट गया है बिठाना जरा हूं से ए गुरू ए गुरू क्या यार गुरू तुम भी मुझे वहीं पर छोड़कर चलिया है तुम जाधा बनो मत मुझे सब पता है जब मैने उसका दान तोड़ा तो मुझे लगा कि तुग आज़े रास्ते में जाकर देखा तो तु था यह नहीं अरे उन्हें एड़ा नहीं बनाता हूं अ तुम तुम तो बड़ी ओफिशल जगे पर जाते हो, M.G. रोड, लोखंड वाला, पाले, लंबोली, बगारा, बगारा, ठीक है, ठीक है, ओके, तु आगे जा, मैं तेरे पिशा आजाओंगा, चल जा, ठीक है, मुझे अच्छे से पता है, तु नहीं आने वाला है, मैडम, मेटियम यही है, ठीक है, मैं भी थोड़ा जाकर आता हूँ, ठीक है, जल्दी आना, पकट, या भाई, अज दो दो गाड़ी, डबल बोरो सेख्या, सीज करते समय गाड़ी चेक नहीं की थी, चेक करके लिस्ट में डाल देना, ठीक है, भाई, यहाँ, जाओँ तो, जय जाओँ, षएफफ धाँ, सो भरो सम वेलोड़ी तोरो सम वेलोल काल में सेख्याय उेख्या वरो सम", सेख्या तोरो सम वेलो कलम तोरो सम वेलोलो,ग्जारे है! Welcome to P. Does headlines, मैं looks look like, कि अगरो ए सपोट जल्दी से बीजियास होस्पिटल पहुच जा जा एक एम्बुलेंस को सीज किया उसमें एक पेशंट यार एम्बुलेंस के साथ पेशंट को भी सीज कर लिया पक्वास मत कर जल्दी पहुच अरे रूपा सुनिये यही रोकड़ भाई मैं भी आया है अंकल वह अला है अंकल रहा है अखिर वहा किया है बताओ तो अपने जहारा भी खयाल नहीं रखती यह लड़की मेरी बात तो कभी सुनती ही नहीं है से जाने के दुखान का मालिक है सर नाम क्या है आपका करीम अब्दुल-जाफर साब कहां रहते हो धरावी में साब बताओ उस दिन क्या हुआ था बताता हूं साब बलराम भाई मेरे यहां चाय पीने आये थे उनके आने के दो मिनट बाद एक ट्रैक्टर आकर खड़ हुआ साब बस इतना ही पता है साब चाहे के ग्लास धोने के बाद देखा वो लोग भाग रहे थे पीछे कौन लोग भाग रहे थे ये देखने से पहले वह बहुत दूर चले गए साब ट्रेक्टर जाने से पहले मैंने उसका नंबर नोट कर लिया था और वह नंबर मैंने उस कशिए को पारकिंग करनी है, अब तबीएट कैसी है, यह कॉन है, आप लो कौन है? इसे कि मुझ पूच्छा है आप कली मैडम अमुलेंस में थी और सीजर लोग अमुलेंस सीज करके लिए जा रहे थे इतने में साभ ने जा कर चार लोगों से जगडा किया अमुलेंस को हस्पिटल ले और मैडम को यह है अदमिट कर वाया थैंक यू यह कैसे हुआ यह कैसे हु आप लोग बात कीजे में जाकर आता हूं जरा ध्यान रखना पेटी अप करते क्या है सर हमारे साब ना सीजरों के भी सीजर है मतलब आर्टियों इंस्पेक्टर है अहां गुरू देवी के साथ बात करने हूं तो कर लो क्योंकि ऐसा मौका दुबारा नहीं मिलेगा क्या हु इसमें तो सिर्फ नंबर ही लिखा है हमारे साब एक इमानदार आफिसर है क्या बोलो तुम है न गुरू ट्रांसफर बहुत होता है इनका इसलिए परसनली स्कार्ट को मैंने अपने हाथों से बनाया है डी आर्सी एफार्सी डी एल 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 ट्रांसफर एमो सी सी बस एक फोन कीजिए मैडम आपका काम हो जाएगा चुप रहना अब हम चलते हैं आप आराम कीजिए थैंक यू देगा कैसे बात को घुमाया बचा लिया तुझे अब चुप नहीं रह सकता इसक्यूज मी कल आपने ये ब्लड डोनेट किया था ना जी हां मेरे साथ आई ये खून पियेगी क्या गुरू अब क्या हो गया यह कल आपका ब्लड हमने एक पेशेंट को चड़ाया अब देखियो कैसे बिहेव कर रहा है सभी गाडिया एक दन स्वर्ख की अपसराय लग रही है चलने वाली ट्रेंट को भी नहीं चोड़ने का उड़ने वाला प्लेंट भी नहीं चोड़ने का सीज मतलब सीज करने का सब को अब रहा हम्मों यहां से चले है यहां क्ue पार्किंग नहीं है अब क्या करो अब करो रही नहीं है वो गारियां मिल जाएंगे भाई हे थुप चलो आगया यह क्या गुरू यह तो हमें ही हूल दे रहा है लगता है खुद को डॉन समझता है यह आखर यह है कौन शकल से तो बंदर लग रहा है बंदर के साथ साथ पागल भी लग रहा है गुरू बदबू तो सबके बगल में होती है इसके तो पूरे शरीर में आ रही है कौन हो रहे तुम लोग सेजर यह डॉन टाच गंदे कहीं के सेजर बोले तो जेब कत्रे मतलब चोर अरे बाप्रे है सीजर नहीं सीजर यह दोनों तो यह की है ना अरे तो दो बर हाथ मत लगाना गाड़ी पर लोन है तो तो हो गाई ना इंटरनेट पर पॉन और गाड़ी पर लोन तो होता ही है ना जैसे पॉन देखना गयर कानूनी होता है वैसे लोन पर ली हुई गाड़ी को छुना भी तो गयर कानूनी है कि नहीं एसे के नवाभी दिखा रहा है, second hand गाडी ली है, second hand गाडी पर इतना और वाप दिखाता है मेरे पस सब कुछ second hand ही है, मतलब बीवी ब्याकर की बात है मत कर, मेरे बीवी एकदम first hand है, लेकिन क्या है न मेरी दो दो बीवे है यह भी illegal है, क्या बत करनी है, गाड़ी का लोन सेडल करके गाड़ी लेके निकल ले, बस इतना ही न, तो पहले बोलना चाहिए था न, ब्याकर में बैस करना शुरू कर दिया, कितना हुआ, दो लाग रुपए, मेरे को लगा 200 रुपया होगा, खेर छोड़ो, इस बर जाने दो कपड़े उतर जाएंगे, पहले ही देना चाहिए था न, बंदर के अला है, जाल हट काड़ी के सामने से, इसलिए मैंने पाइलीच बोला था, चोर और सीजर यह जैसी होते हैं, सिर्फ चोर बिना बताए गाड़ी ले जाते हैं, और सीजर लोग तो कमीने मालिक के सामने गा कौन सी फाइनन्स कमपनी मैटर का है, अरे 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 सुना है, जाने दो वो इसे बीडीजल नहीं है, आदे किलो मेटर में मिल जाएंगे हाँ, बोल क्या है, भाई वो आईपियल के मेटिंग में सारे पैसे गवा दिये भाई, गाउं में सेटल होने को सोच रहा हूँ, कार भी बेश सकता हूँ, लोन पर उठाई है, वो कभी भी गाड़ी सीज कर सकते हैं भाई, आपको दी तो आपसे सेज करने की हिमत कोई नहीं कर सकता, इसलिए आया हूँ भाई, कार की प्राइस क्या है, तीन लाख है भाई, और उस पे लोन कितना है, दो लाख भाई, तुम्हें कितना चाहिए, एक लाख देंगे तो आपको दे दूँगा भाई, भाई, गाड़ी चक्रवर्ती, बोलिए, एमेज-01, एमज-351 कार्जो है न, अब वो मेरे पास है, हाँ उस गाड़ी पर हमारा HP लगा हुआ है, अब अगर किसी ने भी उस गाड़ी की तरफ देखने की कोशिश की हाथ लगाने की कोशिश की तो उसके हाथ मैं काट डालूँगा, तुम्हें चलो भाई टपका देते हैं, नई, बता है भाई ने क्या कहा था, अगर किसी ने कंबाउन में पह रखा, तो उसके हाथ पर काटके गटर पे फैक देना, याद आया तुम्हें आपका तुम्हें बाई वो आदनी गाड़ी लेकर चला गया यहीं अपने घर के कंपाउंड में से हम लोग के सामने से गाड़ी लेकर चला गया अब ठकन उसको मारकर उसके हाथ पर काटके कटर में ठेक लिए बोला था जस दिन खून हुआ था तुम बस लेकर कहा गये थे रामपूर गया था सर खून ही तुम्हारे बस में आया कैसे पता नहीं सर तुम्हारे पीछे एक ट्रैक्टर आया था वो कहा गया पता नहीं सर ओके इस खून के बारे में कुछ जानते हो मैं कुछ नहीं जानता सर आप छो है कौन है यह रोग भाई वो है चक्र चक्रवर्ती तुम जाओ हाँ बोलिए बाई क्या का मेरे घर के कंपाउंड से जिसने भी गाड़ी उठाई है मुझे उस सीजर का पूरा का पूरा डिटेल चाहिए सॉरी मैं अपने आदमी का डिटेल्स नहीं दे सकता नहीं दे सकता बोलने से हम छोड़ने वाले नहीं है सीधी तरह बतावा ना तिरी आउकाद दिखा दूगा तुम मेरा कुछ नहीं कर पाओगे सीधी तरह मेरा बैलेंस अमाउंट दे दो और अपनी गाड़ी लेकर जाओ दो लाख नहीं पूरे तीन लाख दूँगा उस सीजर को मेरे सामने लाओ और उसको मेरे हवाले कर दो करो गया नहीं नहीं करूंगा बोला ना, समझ में नहीं आता है क्या तुमको, लगता है कुछ और करना पड़ेगा तेरी गाड़ी उठाने वला आदमी मैं हूँ, उनसे क्या बात कर रहा है, तेरे गुंडे भी वही थे तेरे घर में घुसकर अकेले ही गाड़ी लेकर आया हूँ, कोई मेरा एक पाल भी भागा नहीं कर पाया खाली गाड़ी सीज कने से इतनी जर्बी चड़ गई बैलेंस पेमेंट देकर अपने गाड़े लेकर चुपचाप निकल जा, अगर ज्यादा बात की न, तो दर्वाज अब बंद करके बुरी तरह पिटूँगा चुपचाप रास्ता ना अपले, इससे भीड़ा तो होलिया बिगड जाएगा तेरा बाई इनके एरिया में हैं, इसलिए ज्यादा शांट पटी दिखा रहे हैं, जाएंगे कहां मिलेंगे एक दिन चुरूँगा नहीं अबे सेट की गारी की पीछे जाने के लिए बोला तो लड़की की पीछे गया बेटा, सेट बहुत खतरनाक है, उरिटा लड़का देगा तुझे काट के वो तो मुझे भी चाहती है भाई, जब ये मुझे देखती है ना, तो आत मारती है पागल होगी है क्या हलो, हलो, इंस्पेक्टर बोल रहे हैं, इंस्पेक्टर, कौन से थाने के अा, मेरा मतलब, पुलिस इंस्पेक्टर नहीं, वो आठ्टर एंस्पेक्टर, रहे हैं आप ही ने तो कहाँता कि आप इंस्पेक्टर हैं इंस्पेक्टर? आप कौन बात कर रहे हैं? दिव्या, उस दिन मुझे हास्पिटल में अऍध्मिट किया था ना, आपने अहाँ भैं, मुझे तो लगा कि आप किसी सब इंस्पेक्टर की बात कर रही है और आप तो वैसे भी एक आर्टियो इंस्पेक्टर है तो आप जहां बुलाएंगे ना, मैं वहाँ आजाओंगी आप क्यों आएंगी, मैं खुदा जाता हूँ न नो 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 आप बहुत बिजी रहते हैं, मैं ही आजाओंगी और दाट्स फाइनल आपके आर्टियो का एड्रस क्या है? चार बंगला आर्टियो मैं आपका नाम भूल गई सीजर नाम है ओ यार, सीजर, राइट ओके, मैं एक गंड़े में वहां पहुँच जाओंगी ओके, बाई किसका फोन था, गुरू? दिव्या का कौन दिव्या? हाँ? ओहो, तुमारी देवी, दिव्या, हाँ? बात क्या है? चल्दी से चार बंगला के आटियो में एक आफिस का जोगार कर अ, हलो? बोलिए मेडम, एलेल या डियल? इंस्पेक्टर सीजर कहां मिलेंगे? इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर या सीजर? इंस्पेक्टर ही सीजर हैं मेडम, आप कन्फ्यूज कर रही हैं इंस्पेक्टर अलग हैं, सीजर अलग हैं इन दोनों में से किसे मिलना है आपको नहीं नहीं, सीजर नॉइंस्पेक्टर से ही मिलना है मुझे पता नहीं माडम सुभे- सुभे पता नहीं कहां से चले आते हैं सर खाने के लिए अफ्ण एफ्ण एक्सक्यूज मी नमस्ते माडम यह ईक्या आपका office? बिल्कु यह एए आप आये तो आये कान आट इयो officer बोल रहा हो रखियो हो आये आये Hi Caesar हाई आये बाठिये Documents, ID proof, and address proof मैंने तो चार photo माआगे थे तीन लगते है ना sir एइ चुप रहे है सरे चार लगते है कोई प्रब्लम नहीं, कल दे देना, कल मिल जाएंगे ना, ओके, ठीक है, देखिए, यहां पर साइन कर दीजिए, अब फस्ट टाइम हमारे ओफिस आई है, कॉफी तो लेंगी ना, स्पोर्ट, ने ने, स्पोर्ट पोई है, जरा दू कॉफी लेकर आँ, कॉफी, कॉफी, कॉफी अच्छी नहीं मिलती, बहर कॉफी आँ से वहाँ चल कर पी लें, तो मैं कह रहा था कि, कॉण हो तुम लो, मेरी परमिशन के बगार चेमबर में कैसे गये, लगता है आप लेटर इमेल वगरा नहीं पढ़ते हैं, पहले आप बोपढ लीजे, स्पोर्ट बॉई, जर आपको किसी नहीं बुलाया क्या, मा कसा मा पी आटियो इंस्पेक्टर है सार, हम तो सिर्फ एक डमी है सार, अर दीवानो, मुझे पहचानो, कहां से आया, मैं हूँ डमी सäर मेन्यू, ज़ल्डे लेकर हैं, हां, सारी, कम अगें, मालअ, कबचिप, वो कैपचीम होता हैं, हां, हाँ तो पहले, क्या जल्दे लेकर जाहिँ हां, हां, हां तो तने, क्या जलुरह है, कुछ खास नहीं, वाट उः वे नुवOC, मान, आई मैं, पाइकी हैर, सब्स यह साब हो चलता है क्या आपके देपार्टमेंट में चोरी करने वाले खून करने वाले सब स्टाइल में रहते हैं हम उनके बाप हैं इसलिए और स्यादा स्टाइल करोगी यह सोचकर आई थी पर आने से पहले एक चीज मैंने डिसाइड कर ली थी वह क्या कि मुंबई में किस मुंबई शहर से बहुत डर लगता है क्या का मुंबई तो प्यार की नगरी है मुंबई एहसासों की नगरी है मुंबई रिष्टों की नगरी है मुंबई विश्वास की नगरी है यह शहर करोना से भरे महरास्ट्र का दिल है राजधानी है पूरी दुनिया का दिल जीतने वा पूरे शेर में जगाए जगाए घूमते रहते हैं, इसलिए मुंबई कोई अपना घर मानते हैं अच्छा लेट हो रहा है, हम चलें अरे रुकिये रुकिये रुकिये, पैसे दिये हैं मैंने, कॉफी पीकार ही यहां से चलेंगे वाट, मुले सवकर पैसे दोगे मुंबई वालों पर कभी भरोसा नहीं करूँगी यह सोचा था लेकिन कहीं मेरा दिल इस मुंबई के लड़के पर तो नहीं आ गया तुम तुम पर बरोसा नहीं है, चलो दिखाओ तुमारा सीजिंग लेटर कीदर है फाइनेंसर को नहीं है बताओ मुझे लेकर आओ उसको इदर ए स्पॉट लेटर दिखाओ यह ले देख ले देख इस सारी चीजे में कहां से अपने दिमाग में रखता बैठों लेने से पहले यह सारी पूछटाच नहीं कर सकता था क्या नहीं कि मैंने पूछटाच गाड़ी देखी आच्छी लगी पसंद आई तो मैंने लेली बस आप क्या करो बताओ गाड़ी की चावी कहां है गाड़ तेरे को पांच अजर दे रहो फिर भी तुम्हा ना कर रहा है काई साथ मियरे पांच लाख रुपए देगा तब भी नहीं दूंगा मालिक से भीमानी नहीं करता चावी अंदर है ना चल साइट में आ जा लिकार आजा यह बंदर बार-बार हमसे ही टगर आता है तेरी करें आज हम इनको बार इसके तो जोकी नहीं मिल रही है जोकी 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 कि यह लेखिछ ले गुरू कार्ड के बाद कर रहा हूं मैं अचा कार्ड इस वत किस का फोन है यार बार हलो हा ब्रो टेंशन मतलो ब्रो मुंबयि में जहां भी होगी में उस गारी को डूंड कर वो क्या होता है ब्रोकर खजूर की उलाद है क्या देख ये गाड़ी वो गाड़ी और वो वाली सबकी ऑनलाइन पर बिडिंग चल रही है और हां जो ज़रूरी पार्ट से सब निकाल लेना ठीक है बाई और हां वो है कहां कौन भाई सीजर वाई भाई गुरू थोड़ी बात करनी है कैसी बात एक गाड़ी सीज करनी थी क्यों भाई तू भी तो अच्छा सीजर है तू ही क्यों नहीं सकता क्यों गुरू कुछ तो जोल लग रहा है देख गुरू तुम्हें गाड़ी सीज करने पर दस हजार रुपया मिलता है है ना मैं तुम्हें पचास हजार दूं ठोटे, तू इसी को शेर कह रहा था क्या? ये तो मुझे चुहे से भी ज्यादा डर पोग लग रहा है देख गुरू, ताव दिखाने की जरुवत नहीं है अगर नहीं होता है, तो हाथ जोड़ लो हम चुपचाप चले जाएंगे यहां से अगर हो सकता है, तो सीना ठोक के बोल, हम अड्रेस आटी नगर इट में वह हैं एक ही बंगला है, और किसी भी वक्त हम वहाँ जा नहीं सकते 10 बजे से 11 बजे तक ड्राइवर के लिए गेट खुलता है ड्राइवर के पास ही चाबी मिलेगी गाड़ी लेकर आना और पैसे लेकर जाना तू पैसे तो यार रहा बेटा, मैटा कुछ और हुआ न, तो समझ ले न, क्या हलो गाड़ी सीज हो गई है गुरू, पचास हजार दूगा तक पैसे अब एक लाक रुपे दूगा गाड़ी जहां से उठाए थी येड़े तेरा तिमाग खराब हो गया अरे येड़ा अरे येड़ा तो मुझे भूपती कर देगा यहाँ मैं वहाँ गया तो बहुत बड़ा बावाल मच जाएगा उसने कहा है कि वो कुछ नहीं करेगा मैं ये नहीं कर सकता प्लीज गुरु प्लीज गुरु ये मुझे टपका देंगे मेरे सामने खड़े रहने के लिए फाइनेंस मिनिस्टर बेग पर सोचता है और तू तो सिर्फ एक फाइनेंस कंपनी का सीजर है तुने मुझे क्या समझा है ड्राइवर समझा मैंने वाइट कपड़े पहनने वाले सब ड्राइवर होते हैं मेरे घर में सफाई वाला खाकी पहनता है तो तू उसे पुलिस समझेगा इसका क्या करें? मार देते हैं भाई छोड़ दीजे क्या हुआ? कार ले जाते वक्त तो बहुत डेरिंग की तुने? मैंने ये नहीं कहा कि मुझे छोड़ दो मेरे आदमी को मैं यहां के लाया हूँ तो मेरी हिम्मत के बारे में तो पता चली गया होगा बात हिम्मत की नहीं है इज़त की है ये क्या है पता है? बुल इस भूपती समराट की सवारी घूर में से ही हम ठोक देते हैं तुने तो टच किया तुझे कैसे छोड़ेंगे कुछ चल देंगे तुझे खत्म कर देंगे काउं में त्योहार के समय जानवर की बली देते हैं तेरी तो इंस्पेक्टर धर्मा क्या बात है? बल्राम के केस पर कुछ बात करनी है आओ पन्ना आजाओ चलो बैठिये क्या जाना चाहते हैं? यही जानना है ना? आप उससे आखरी बार कब मिले? फोन पर कब बात की? क्या-क्या बातें की? किसी पर आपको शक वेगे रहा है क्या? यही ना? देखे मेरे दुश्मनों की लिस्ट में पांड़ों की तरह स्री पांच लोग नहीं है कौरवों की तरह सैक्डो दुश्मन है और यही आपको जब किसी पर शक होता है तो आप पकड़कर तहकी कात करते हैं और जब हमें शक होता है तो हम उसकी कहाने खत्म कर देते हैं किसे कब पकड़ना चाहिए, किसे कब छोड़ना चाहिए, यह हम अच्छी तरह जानते हैं, हम किसे के भी पीछे जबरदस्ती नहीं पड़ते, लेकिन पड़ गए, तो उसे छोड़ते नहीं, All the best, See you soon, ओए, हाँ भाई, कहा है वो लड़के, वो चलेगे भाई, चकाहप, गुरू, मोबाईल बंद क्यों रखा है, क्या हुआ, भाई ने फोन किया था, किस बारे मैं, कल सुबह किसी अपार्टमेंट से गारी सीज करनीय बोल रहे थे, गारी का डेटेल, गारी डेटेल छोड़, अपार्टमेंट की डेटेल बताता हूँ, सुन, उस बिल्डिंग के कोरे कोरे में, सीसी टीवी कैमरे लगे हुए है, फुल सिक्क्यूर्टी टाइट, ओनर के पर्मिशन के बगर कुट्ता भी अंदर नहीं जा सकता है, वह गाड़ी कभी बाहर ने निकलता क्या, ओफिस से कैब आती है गुरू, छुट्टी के दिन भी गाड़ी बाहर लेकर नहीं आता हूँ, ये गाड़ी सीस करने में बहुत मसा आएगा, बास, अब बारिश सेफ हो गाए, बारिश को भी आजी आनी थी, वह वाच मन हमें देख रहा है, शुरू हो जा गुरू, इंग्लिश टाक मैं, ओके, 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 आम बिटर इंग्लिश गुरू, या वाच मन इस गोरिंग, ये गोरिंग नहीं सीइंग बे, ओ, अनेस्टेंड, कम नाओ, लेट्स टू वर्क, फालो में, फालो में, फालो में, ए स्पोर्ट, तू वहाँ देख, मैं यहाँ देखता हूँ, ओके, ठीक, ठीक, ठीक है, कोना कोना चान लिया, गाड़ी कहीं है ने गुरू, ठीक है, वहाँ देखता हूँ, यहाँ पे 90 परसंद गाड़ियां लोन वाली है, मिल कहीं है, इस्पोर्ट, क्या करें गुरू, एक नमबर का चाप्टर है वो तो, 304, कौन, कौन है आप, हम आपकी गाड़ी सीज करने आए हैं, गाड़ी सीज करने का कितना मिलता है तुम्हें, यह जानकर आप क्या करेंगे, बताईए न, दस हजार रुपए, मैं आपको बीस हजार रुपे देखा गुरू, कितना मान है, दो लाग दोगे तब भी नहीं मानूंगा, मंतरी के अपार्टमेंट में सॉफफ़ेर का काम देख रहा हूं, इसलिए सॉफ लग रहा हूं क्या, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, ऐसा समझ रहे हो क्या, मेरा भी अच्छा बैग्राउंड है, क्या हूँ, काम हो गया अपना, भाई, यही उनका ओफिस है, वन एन ओनली फाइनेंस ओफिस है, मतलब यह एक नमबर है, और आप भाई, मैं छे नमबर, खोपड़ी कहा लगाई है, देख लो, हे, रुकोग, अंदर का जा रहे हो, हे, भाई, इसने मेरी गड़ी सीज की है, हे, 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 इसके लिए अपनी एनेरजी बेस मत करो, बैट जो, क्या हूँ, मुझसे बात करो, कल आपके लड़के ने इनके अपार्टमेंट से इनके गारी सीज कर ली, हमारे अदमी से पंगा लेते हो, तुम लोगों से कोई पुछने वाला नहीं है, समझ रहे हो क्या, तीन लाग बाकी है, तीन लाग बाकी है, ये गरीब आदमी है भाई, इन्फोसीजल में जॉब है, एक लाग सेलरी मिलती है, एक करोड का फ्लैट है, और इसे तुम गरीब आदमी कह रहे हो, हां, वो सब मैं नहीं जानता, मैं यहां आया हूँ, सेटलमेंट कर दो, तीन ला केट में तुमको भी धंदा करना है, मुझको भी धंदा करना है, मैं कौन हो तुम नहीं जानते, अगर मुझसे पंगा लिया ना, तो बहुत भारी पड़ेगा, ठीक है, ढाई लाग रोपे दे दो, भाई, ये आप क्या कर रहे है, तुम चुप बैठो, उतना नहीं होगा, हे, निकालो, ये लो डेड़ लाक, अरे दो तो दो यार, मेरे पास सिर्फ इतने ही है, अच्छा ठीक है, अब जल्दी से पेपर बना दो, कल आ जाना, कल आ जाना, हे, तुचुप रहे, मैं हूना, कल कितने बजाओ, इसी टाइम पर आ जाना भाई, ये क्या भाई, सिर्फ तुम बस देखते जाओ, मुस्से सेटलमेंट करेगा वो, और हाँ, जल्दी से लेटर दे दो, अरे मुस्से क्या बात कर रहा है, भाई साब, रेलीजिंग लेटर किदर है, ये भाई, रेलीजिंग लेटर दो ना, ए, कौन हो भाई तुम, हाँ, ए, तु, कौन हो मैं नहीं जानता, कल मैंने 0.5 लाग रुपे दिये थे ना, किसको, कब, कहा, क्या दिया तुमने, हाँ, ये क्या, होश्यारी कर रहे हो, मेरे साथ मेरे लड़के नहीं आए तो होश्यारी कर रहे हो, हे, फॉच भी लेकर आएगा, तो कुछ नहीं बिगाड पाएगा, समझा, हे, हलो, अलो बोस बस क्या ये सब क्या चल रहा है कली तो मैंने तेल लाग रुपे दिये थे ना देने वाला भी यही था ए देने वाला अगर वो है तो तुम कौन हो भाई मैं तो सेटलमेंट करने के लिए आया था ऐसी बात कर रहे हो तुमारा सड़ा हुआ चेरा कौन याद रखेगा भला देखो उसकी गाड़ी पर तीन लाग रुपे बैलेंस है पूरे पैसे दे दो और सेटल करके गाड़ी ले जाओ देख लूँगा देख लूँगा देख लूँगा आजम नहीं करने दूँगा भाई मेरा क्या होगा मुझे क्या पूछ रहा है उसको पूछ क्या भाई आप सेटल करवाने आये थे ऐसे कैसे छोड़के जा सकते हैं मेरा दिमाग मत खा चला यह क्या सर कली तो डेड़ अने चले आए इधर आओ बैलेंस पैसे दे दो और गाड़ी लेकर जाओ ठीके सर ठीके हम हम हो फुल हास फुल आपने हमारी गाड़ी इस तरह क्यों रोकिये ओ भाई साब आपकी गाड़ी सीज करने आया हम लेटर देख लीजे और चुप चप गाड़ी की चाबी दीजे सर प्लीज सर एक गंटे की मुलत दे दीजे फैमली को एरपोर्ट छोड़का रा जाओंगा सर और जेंट है सर प्लीज सर समझने की कुछ इस कीज़िए सीजर के बालों में कैची चाय तो गुमा सकता है लेकिन सीजर के सामने से गाड़ी नहीं लिजा सकता कहीं सर यह सुना सब्सक्राइब करें हैं हज मुबारा को शुक्रिया अल्ला तुम पर अपनी रहमत बनाया रहते हैं और आप पर भी समल कर जाए आप चलिए बैठिए मैं आता हूं क्या गुरू तुम भी न है तुम चुप रहा हो मैं तुम एक घंटा देता हूं एक घंटे में गाड़ी अखोर लेका जाँी धाना ओट तो लेकर और यहां यह घाना होने चाहिए थेक भाई प्रक्राइब तू लेकर और प्रों अरूए क्रणी लेकर शूंगा ठेक सार्च वां कितों सब्सक्राइब करिया है कर यह गासर कर था है यह मैं यहां पर खड़िया जीघ करने का काम हो तही निकल जाना सीजिंग लेटर इखा ना यह लीजी सर ठीक है डीक है काम जल्दी निप्टना समझज़ ना जीज़े ना बाइ सर गुरू बाते मुझसे कर रहे थे लेकिन फोकस तुमारे उपर था शुछुछुछु तुमारे एरिया में क्या कर रहे हो भाई सीजर लोग क्या करते हैं मालू में एक गाड़ी याने वाली उसे उठाने के लिए खड़े हैं यह अर्या सही नहीं है निकलो यहां से अवे तेरी तो मुझे सखाता है तुम नहीं हो चुट आप निकल यहां से आइटम के सामने शाणा बन जागा चल जा जा रहा हूं जा रहा हूं जा रहा हूं अगर आप गाड़ी जाने नहीं देते ना तो मेरे माबाप नहीं जा पाते ताइंक्यू सर आपने बहुत बड़ा हैसान किया है मैं जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा इसे यह लिजे सर शुक्रिया सर चलता हूं सर हालो सीजर मिलोगे क्या क्यों दे दिया वो मैं अपने गाउं जा रही हूं तो तुमसे कुछ बात करनी थी इसलिए तो बोलो ना हालो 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 ग्रुट यह ले तेरी चावियो डॉकुमेंट्स अधिर हो यह थे यह ज़िए पैटी है जो चलो चलो बस टाप तक में चोड़ देता हूं चोड़ो में उठालूंगा चालो आओ बाइध कहां है Cesar, कभसे फोन ट्राई कर रहा हूं, सुछ अब बता रहा है वो इधर है भाई पोन दोज को हा देता हूं गुरु भाई का फोन है ला दे हलो Cesar रामपूर रामपूर चलो चलो जदी उत्रो चलिये मेडम रामपूर आगे मेडम चलो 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 पता है उसे दिन एमजी रोड पर ना उस गाड़ी के ओनर से दुबारा टकरा गया उसके भाद जो हुआ ना रहने दिदे मत बता हाई हाई हैपी बर्दे थांक यू आज मेना बर्दे है ये आपको कैसे पता चला आपके डियल से थांक यू सो मच शीजर घर चलो ना रहने दिजे फिर किसी दिन आ जाओंगा देखो मना मत करो आपको चलना ही होगा यहां गाओं में थोड़ा काम है वैसे भी आप मुंबई आएंगी ना तब मिलेंगे प्लीज ओके ओके बाए बाए अब टेक केर अचा गुरू अब गाड़ी सीज करने चले गया हम संतोष हम यह सर्थ यह चल चल क्या नाम है तेरा माधवे सर सुभा सुभा तीन से पांच बजे तक चाय पीता कौन है संतोष सर कैप ड्रैवर्स ऑटो ड्रैवर्स और रावडी शूटर्स यह तीन कैटेगरी के लोग ही ज्यादा आते हैं इसके और उस चाय वाले के बयान पर गौर किया जाए तो लगता है कि मैंने उन दोनों को कहीं देखा है लेकिन कहां देखा है कुछ याद नहीं आ रहा है स्वामिये शर्डम अयप्पा गरू चाचा जी का फोन आया था कल सबरी मले जाने के लिए कहा है आया आया थाचा जाचा झाया थाचा जाचा झाले को देखा है स्वामी ये शरनम् स्वामी ये शरनम् आपने तो माला पहन ले, कोई आपको मारे नहीं यह अच्छी बात जिन्दगे से प्यार करना चाहिए और मौत से डरना चाहिए गुनाह करने वाले यहां भगवान के दर्शन की चाहात लेकर आते हैं उनसे अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं लेकिन नेक और शरीफ लोगों को भगवान खुद बुलाते हैं आपको भी बुलाया है क्या, भगवान ने, फोन किया था या वाट्सव पर मैसेज भेजा था, तेरी बगवास सुनने के लिए मैं खामोश बैटने वाला भगवान नहीं हूँ, शैतान हूँ मैं, सब को उपर पहुचाता हूँ, सुनो साब, मैंने ये माला पहनी है, इसलिए अभी तक आप से शांती से पेश आ रहा हूँ, मैंने ये माला उतार दी न, तो तेरी मुलाकात ये अमराज से करवा दूँगा, क्षमा कबो, स्वामिये शर्णम आयप्पा, आप दर्शन करके कब लोटेंगे? अतिशीग्र अरे जाइए, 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 हम इंतिजार करेंगे, अपने भगवान से जीवन दान मांग लेना, क्योंकि बहुत जल्ब मैं तुझे मित्यू देने वाला हूँ, शेर पर बैठे आयप्पा के दर्शन करने के बाद मैं तुझे सीधा उपर भेज़ दूँगा, स्वामिये शर्णम आयप्पा क्योंकि आयपा की ब़ेटरीजारीजर्ण कि पूलिए द बूलिए टीयलियों सबादों धो कि अ 7 expanding लेघर ए करने ड हमटें भेशनायें अजयगाaur स्वामी ये शर्णम अयपपा स्वामी वो प्रसाद लेकर घी लेकर कुछ तो खाने के लिए आएंगे अब आप चुपचप अपना काम कीजिए स्वामी बहुत भूख लगी है क्या स्वामी जब से आप आएं तब से देख रहा हूं मुंबई से जो और भीजा था उसका क्या हुआ मुंबई में जो तलवार मिलती है वैसी तलवार केरला में एक भी नहीं मिलेगी सुना है केरला में जो तलवार मिलती है उससे शिकार कभी मिस नहीं होता चल निकाल अधेर हो प्रकार कंप्रेग खुरु जल्दी केम अरे साती है एंएा mixed मुंबई के स्पोर्ट स्वामी हमारे दर्शन हो चुके हैं प्रसाद भी मिल चुका है मतलब काम हो गया इंडिया में अभी अंधेरा नहीं हुआ और चंदर आ भी गया आये दुबई के सहब जी इंसान की चाया देखकर वो कौन है ये जान जाते हो लेकिन हमारे बलराम के कातिल को अभी तक नहीं जान पाए सब काम हम ही करेंगे तो पुलिस को सैल्री क्यों दे थोड़ा उन्हें भी काम करने तो कुन सा है कला नगर बैंड़ा लो प्रसाद नमस्कार साब कहिए कैसे याद किया मुझे यह कौन है पता है इनकी बात कर रहे है मुझे पता है सर हमारे डिफॉल्ट कस्टमर है कल रात को यह मैंने इंकी गाड़ी सीज की थी अब पूरे शहर की गाड़ियों को तू ही सीज करे सर कहीं आपने भी तो नहीं लोन नहीं दिया अपर तू अपने आपको समझते क्या है तू मुझसे मजाग कर रहा है मजाग कर रहा है अब दिखाता हूं तुझे डाल इसे अंदर स्टॉप मेरे लिए कोई नई बात नहीं है मैं खुद ही चला जाओंगा इडियट वाई बेल हो गई है शलिए दोस्त वो नहीं होता जो बेल करके छुदा ले जाता है जो कांट करके अंदर आये और साथ दे उसे कहते हैं दोस्त तुम लोग या कौन है वो जिसने हमारे लड़के को अरेस्ट किया है ये लोग कौन है सर मुंबे की सभी पुलिस टेशन में की फाइल है जो कभी न क्लोज हुई है न कमियों उसने तुम्हें मारा किया नई भाई क्या किया है उसने इल्लीगल तरीके से बिना परमिशन के गाड़ी सीज किया इसलिए अरेस्ट किया हम गाड़ी को सीज करने से पहले कमिशनर को एक लेटर पुलिस डिपार्टमेंट को एक लेटर और कस्टमर को भी लेटर भीजते है यही हमारा बिजनेस है वो भी लीगल उसे अरेस्ट करने का अधिकार आपके बास नहीं है छोड़ दो उसे वेट हम खुद आ रहे हैं चल स्पॉट दुबारा ऐसी गलती मत कीजिएगा इंस्पेक्टर चलो बड़ा आया हमें अरेस्ट करने वाला भाई आपने पूरे शहर वालों को लोन दे रखा है पुलिस को क्यों नहीं दिया एक आदमी को दिया है बैठो अंदर जी भाई मैं बताता हूँ देखो इने अपने पाप की सड़क समझ के कहीं भी गाड़ी पाक कर देते हैं चल चल गाड़ी उठाते सर आधी लाइन में अबे बेवकूब गाड़ी को लाइन से बाहर निकाल के फोटो खीच के अंदर डाल दे उसको बेचने पे तो पांसो भी नहीं मिलेगा लेकिन छुडाने पे साथ आठ सो मिल जाएंगे जल्दी से डाल अरे अरे सब्सक्राइब देखिए मेडम जिस तरह आप अपने बच्चे का ख्यार रखती है उसी तरह गवर्मेंट के रूल का भी ध्यान रखा करिए नो पारकिंग में गाड़ी खड़ी इसले हम लोग उठा कर लाएं साड़े साथ सो मर्याओ गाड़ी लेकर जाएए हाँ नेक्स्ट गाड़ी का नमबर बोलो भाई 2904 वन और वन ली फाइन्स 2904 अरे तो इसी गाड़ी का नमबर है सीजिंग लिस्ट में होने की वज़े से ये लेटर आपको दिया है अंदर कौन बैठा दिखाई दे रहा ना इससे मुझे कोई मतलब नहीं है सीजिंग लिस्ट में होने की वज़े से लेटर आपको थमा कर ये गाड़ी अपने साथ ले जाने के लिए आया हो अब आप गारी से उतरेंगे या आपको भी गारी के साथ ले कर जाओं अरे गुरू कोई गारी है जिसे सीज करने पर दस लाख रुपए मिलेंगे जल जाना कोई भी हड़ी फिकेगा और तू मुँ मारने के लिए चला जाएगा गुरू, फॉरिन ब्रेंड है, इंपोर्ट है क्या, वाकई ब्रेंड है न क्या मजा कर रहे हो गुरू, पाटी इधर ही है ठेक है, मुला उसे ए ब्रिदर, इधर हा कौनसे गाड़ी है रहे, पकानी और हाँ, गाड़ी बिना चावी के भी खुलती है एवरिधिं इस सिग्नल उपरेटेड भाई, फिक्र मत करो, हम प्यार से काड़ी को दा कर दे देंगे काड़ी को ओपन करनी के कोशिश की तो एरिया इंस्पेक्टर को एलेट मैसेज चला जाएगा गुरू, इसके लिए भाई ही सही है फोन लगा उनको Hello Hello, welcome to Begani Customer Care What can I do for you? I have lost my car key What is the procedure to open the car? Surely I can help you, sir Who is the registered owner of the car? I am the owner of the car Your good name, sir? My name is Bhupati Please tell me your vehicle number The vehicle number is MH05 MB8055 Okay, please tell me your date of birth 0101 1970 okay sir to open your car lock you have to pay money please tell me how much should I pay 200,000 Indian rupees 2 lakhs okay done I will transfer it immediately hey how about 20000 okay sir thank you your car lock will be opened in a few minutes through satellite yes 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 one six only finance company has its own car कर दो इन सिंग्दानों को पैक करके वहें से पारसल कर सकता था मैं लेकिन जिसने मुझे उठा लाने के लिए कहा उससे मिलने की तमन्ना हो गई तो समझ ले तेरी ये तमन्ना तेरी आखरी तमन्ना है इस भूपती का सामना करने के लिए या तो ताकत चाहिए या दौलत अगर तु सीधा मुझे सामना करके मेरी गाड़ी ले जाता तो तेरे में सच में ताकत है मैं मन लेता लेकिन तू किसी अली बाबा के चिराग को उठा कर लाया और अपनी दौलत की ताकत दिखा रहा है जो मेरी ताकत को आजमाता है न उसे मैं दिल खोल कर जवाब देता हूँ जिसे प्रेम की भाशाना समझ में आए उसे उपर पहुचाने में वक्त बरबाद नहीं करता चुटकी चुटकी बजाते ही तेरे सामराज को मिट्टी में मिलाकर तेरा नामों निशान मिटा दूँगा ये हीरो गिरी तू किसी और को दिखाना क्योंकि इस फिल्म का असली हीरो मैं हूँ ए सीजर भूपती की सीज की हुई गाड़ी को कार्पोरेशन फिल्ड में लेकर आओ खमाल है यार जुबान पर गुस्सा है और दिल में सिर्फ डर है डर की वज़े से मैं मौत के आगे पीट दिखा कर नहीं खड़ा हूँ सीना दिखा कर खड़ा हूँ पांच मिनट में तुम सब को खतम करके मैं यहां से जा सकता हूँ ये हीरो गिरी होगी लेकिन सीज की हुई तेरी गाड़ी को यहां ला करके तेरे सामने घर जाऊँगा क्योंकि मैं मर्द हूँ जो नीचे है वो इस सांड के सामराजिका है उठेगा और तुझे सिंग मार कर उड़ा देगा सिंग मारना तो दूर पैरो पर खड़े होने के लिए साल लग जाएगा मांगता है तो स्कैन करा लो रिपोर्ट जो मैंने बोला वही आएगी तो ये इसी का अदमी है मुझसे मेरी गौड़ी चिनने वाले इन कमीनों की अगर मैंने सांसे ना चीन ली तो मेरा नाम भी भूपती नहीं रोको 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 बुरू सेम केस है पहले की तरह आई चगावत आरे भाई तो हमेशा मेरी गाड़ी के पीछे काई को पढ़ा लेता है तुम लोग को सिर्फ मैं ही दिखता हूं क्या किसी और की गाड़ी नजरी नहीं आती है क्या इस इस में वहिकल मैं यह तो देखके ही पता चल रहा है तेरी और तेरी गाड़ी के आइड बराबर है अरे छोड़ दे चोड़ दे सिर्फ एक ही लाकी गाड़ी है जरा समझा करो ओए लोन क्यू नहीं बढ़ता है इस गाड़ी का भी लोन क्लियर नहीं है एक तो लफड़े क गाड़ी खरिदता है उपर से हमें पड़ान करता रहता है डूब जाल उठाले गाड़ी क्या गुरू अगर ये गाड़ी वापस नहीं तो पुलिस कंप्लेंट करके अंदर कर दूंगा दोनों को एक बात सुन ले पुलिस टेशन हमारा दूसरा घर हमारा स्कूल है सुबह वहां जाते हैं और शाम को वापस आते हैं कैसे लोग है यार पुलिस कंप्लेंट करूंगा बोला तो बोलते कि वो स्कूल है घर हम सुबह जाते हैं और रोश श्याम को वापस आते हैं इधर कोई लॉरी वाला भी नहीं दिख रहा है ग्यारा नंबर जिन्दबाद हेलो आए मुझे अचाने घर के मुलाए गाउं से मेरे पापा आए हैं उन्हें आपसे इंट्रिद्यूस करवाना है आए अंदर पापा मैंने कहा था ना आट्यों इंस्पेक्टर है मिलिए इन से नमस्ते साथ यह हैं आए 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 इंस्पेक्टर साथ है काफी का बंदबस करो बैके बठी सार हम आजसा मिलने के बाद ना मुझे बहुत खुशी हो रही है आपने जो दिविया के लिए किया ना मेरे भाई ने बताया हमारी बेटी को हॉस्पिटल में भरती करके आपने बड़ा इस्टान किया वो तो मेरा सार आपका नामके शीजर फुरीजर नई नई सीजर सर यह नाम है क्या हा सर मेरा नाम सीजर है खैर आने मुझे आपसे थोड़ी मदद जाए थी कहीं नहीं सर लुग मैंने अपनी कार का लोन ठीक से हर मही न बढ़ा है साब उसके बाद भी मेरी कार सीज कर दिए आँ ऊके मैं ना लोन पर कभी कुछ लेता नहीं हूँ, ये कार लेली मेरे लिए प्रॉब्लम हो गई, मैं बहुत परेशान हो गया हूँ, बाती वो इंस्पेक्टर हैं, इसलिए आपको सीज की हुई गाडियों के बारे में सब पता है, इसे वक्त पर आप साथ रहेंगे, तो अच्छा बरने के बाद भी गाड़ी सीज करना गलत नहीं है, गलत नहीं है, मतलब लोन टाइम पर भरेंगे, तो कोई सीज नहीं करेंगा, बगवान, मैंने हर महीने टाइम पर ही बराएं, आप चाहें तो उन्हें, एक मिन्हें, मैं आपको इंस्टॉल्मेंट की रसी दिखाता कोई खास बात है क्या? तो हमें गाड़ी सीज करनी परती है, अरे, हमने अपने विष्णू के हाथों हर महीने ही है, महीन भरा है, सर्? आपके विष्णू जी को फोन लगाए, कही है सर? अरे का है तू और सून मैं यहां वन यां ओनली फाइनेंस कमपनी में हूँ जो कार का महीं नहीं यह भरते थे ना यह बहुत है बात कर नई सर आपने मुझे जो पैसे दिये थे वो मैंने अपने काम में खर्च कर दिये सर यह बात मैं आप को कही बार बताना चाहता था लेकिन आप मुझे कहीं नौकरी से ना निकाल दें इसी डर से नहीं बता पाया से अभी क्यों बता रहा है तू आप मुंबई में है ना इसलिए सारी सार बेवकुफ नाला एक चोटी सी समस्या हो गई है सर देखिए ना हमारे विश्णु ने भर दिया है भर दिया करके सारे प्रेसे खर्च कर दिया और लोन भरा ही नहीं तो अब शमा चाहता हूं सर जो भी होगा उसमें आपका इंट्रेस्ट मिलाकर लोन चुक्रा करके है बुरा बत्मानिया का सारी अरे कोई बात नहीं है सर अपने आटियो ऑफिसर के बारे में फिक्र मत कीजिए ये हर जगे नार्थ इस्ट साउथ वेस्ट हर कहीं घूम फिर सकते हैं आप जितना तो नहीं सर मैं कुछ समझा नहीं सर माफ कीजिए आप चलेंगे क्या आप च सर तो फिर मैं चलता हूँ अँँ अरो नहीं आप कॉफी पी कर जाएगे रहने दी आप कॉफी नहीं पिएंगे तो मुझे बुरा लागेगा कॉफी पी कर जाएगे ठीक है सर दूद वाले पेंगे या ब्ला कॉफी कुछ भी चलेंगा सर मैं मिला क्या हमारी कार सीज करने वाला चोर कह रहे थी सीजार का डिटेल नहीं दे सकते वो अगर ये पुछते की चोर कॉन है तो मैं ही बता देती आप बता देती हाँ हमारी कार सीज करने वाला चोर कॉन है मैं जानती हूँ हमारी कार सीज करने वाला वो चोर आप ही है I know it गाउं से वापस आये मुझे सिर्फ एक घंटा हुआ था उतने में ही आप हमारे घर आए और हमारी गाड़ी सीज करके चले गए तब मैं टेरिस पर ही थी और आप RTO आफिसर भी नहीं है ये भी मैं जानती हूं इन फैक्ट वो कौन है मैं नहीं जानता इससे पहले मैंने उन्हें कभी देखा नहीं मेरे कॉंस्टबल ने थोड़े पैसों के लिए उन्हें मेरे चंबर में आने दिया आज से मुझे आपकी ये फ्रेंशिप नहीं चाहिए पर उससे भी कुछ बढ़कर मैं आपसे एक्सपेक्ट करती हूं वो क्या अरे आपके पापा आपके पापा कह रहे थे आपके लिए कोई इंजिनियर लड़का देखा है इंजिनियर नहीं सीजर चाहिए हलो कहा है भाई तू कौन है भाई पहले तू कहा है ये तो बता तुमें किस से बात करनी है एए तेरे इतने हिम्मत तु मेरी गाड़ी उठाकर ले गया एए कौन से गाड़ी रहे डबल वन डबल सिक्स आइटेन वो गाड़ी नहीं मेरे लिए मेरी औरत से बढ़कर है एए चुप रहे रहे तीन महीने से लोन नहीं भरा तेरे गाड़ी सीजने होगी तो तुझे बुलाकर प्राइस देंगे क्या तो कहा है इतना बता वहाँ आकर मैं तुझे सीज कर लूँगा मरने का अगर इतना ही शुक है आजा मैं चार बंगला के पास हूं आजा अभे आता हूँ तुझे रोक गड़ी रोक गड़ी रोक साइट में साइट में आरे काई को अरे काई को लगा चल चलना अरे इटरा सब जी आपके गाड़ी सीज कर रहे हैं यह यह सिर्फ पांच अरुपे की गाड़ी यह इसका भी किसे लोन भारे नहीं है यह मत बोलना मुझे बंदर पांच रुपे का लोन भाकी है तुम लोग कुछ ज्याता ही बोल रहे हो मैं जीप में आये तो जीप लेकर चले गे कार में तो अ कार भी लेगे आब सब्सक्राव को भी बात कर रहे हो देखो मेरा धीमार भी नत रहे हो मत कर दो एकार क्या सब्सक्राइब अंधिए तुम लोग को ज्यादे भूल रहे हो है बगवान के लिए मेरी पत्नी के समने मिरी इसत का भाजी पला मत करो तुम दो मिनीटरों को इंसे बात कर था हो एक बाद बता यह भी लोन पे या हाट पे मला मतलब मतलब तेरी अपनी है या भाडे की है तो बोलना क्या चाहता है अलो यह लिगल यह पूछ रहा है बाई आरे यह फैमीली के बारे में बेकर की बाते नहीं करने गा वरना मुझे पुरा वो क्या है न की पिछली बार दूसरी वरत के साथ आई थे ना इसलिए पूछा है पूछ लीजिए जिलो रहे आजे गया गास यह जा यह बक्वाश कर रहा था आज यह तुम क्या कलत समुझ रह है मैं तुम उखा रोक फिर मैं बताती हूं तुम्हें आरे तुम छोड़के कुछ आ रही हो इधर आऊना मैं तुमको पिच्चर दिखाऊंगा तुम चत्रे है तुम सारे डिटेल्स इसमें अगर कुछ पूछते हैं तो सिर्फ गाउं का ही नाम बताना यह फोन क्यों नही भाई बहुसें अब बोले भाई हाँ शिवा तुम कहा हो भाई मैं या किसी को सबक्सिका रहा हूं बोले भाई हाँ सुनो सिएडी क्वाटर्स में एक गाड़ी सीज करनी है अले बाप्रे भाई अगर मैंने उनकी कार को हाथ भी लगाया न वो मुझे सिधा आसमान में भेल ए भाई का फोन है तो उठाना हाँ भाई कई ए गोल्डी हाँ जाकर एक गाड़ी सीज करनी है भाई अगर मेरा गोल्ड पहनना पसा नहीं तो बोल दीज़े न भाई तुस्से भी नहीं होगा क्या मैं हद कड़ी नहीं पहनना चाहता हूं ठीक है फोन रख हेलो भाई आपने मुझे फोन किया था न क्या बात है मेरा एक काम रिस्की है करोगे क्या तुम हां बताइए न से आईटी कॉर्टर्स में जाकर एक गाड़ी सीज करनी है काम हो जाएगा भाई 385 प्रेगिनार इड़ा समझ रखा है नंबर क्लेट निकाल देने से गाड़ी सीज नहीं होगी क्या आता ओला खान आतूर भाई एमरजनसी की मेकर मेरे हातों से बनी हुई चाबी से गाड़ी स्टार्ट नहों ऐसी कोई हिस्ट्री ही नहीं है भाई सेंसर है या विदाव्ड सेंसर है भाई सेंसर तो फिर मुझे किट लाना होगा भाई भाई-भाई करना बंध करो जल्दी से सीाइडी पुलिस अ ताउला खान केमेकर जाड़ी स्टार्ट नी हो रही है मैं हूना एक्सपर्ट बिस्मिल्ला ओर हमारे रहूं दिमास बोर ही आपर करे आई जूसु अधिन में हाग गुदा ही दू ही दू ही दाक्सपर्ट यह क्या सर टोना नहीं कर रहा जल्दी कर हो गया याला बाददकर अ मिल गया मिल गया मिल गया अरे बस हो गया अरे रुको हो गया क्या हुआ किसमें डालता वायर में वायर में आपको क्या लगा यह लेट टच करते ही इससे बन होने के लिए थ्री सेकेंड लगेगा उस थ्री सेकेंड में आपको स्टार्ट कर रहा होगा ओके है ना सॉरी ओके ठीक है एक्सपर्ट मैन आता हू लगान हूं मैं पूलीस वाले भी पैसे देते हैं शुक्रिया इसने कहा कि मैं पुलिस वाला हूं तो फिर सीजर सीजर है क्या अभे यहां से जाएंगे कैसे एंटरी किसने की मैंने तो फंसेगा कौन अ मैंने इस एक्सपर्ट की मेकर का नंबर आपको किस ने दिया भाई जस्ट डायल से मिला किस डायल से जस्ट डायल अरे आपके फोल डायल से मेरा नंबर डिलीट कर दो रुको रुको बाप्रे या अरे मेरे भाई आप कह रहें कि आप सीजर है और उस पुलिस वाले ने आपको सेलिट किया वो कैसे अरे दो बार हॉन बजाने से तो कोई भी पुलिस वाला गेट खोल देता है दो बार हॉन बजाने से पुलिस वाला गेट खोल देता है वो कैसे किसी भी गाड़ी को सीज करने से पहले हम अच्छी तरह स्टेडी करते हैं मैंने देखा कि दूर से दो बार हॉन बजाने पर ये सेलूट करके गाड़ी को जाने देते हैं। इसलिए मैंने भी सेम पैत्रा अपनाया। और उन्होंने क्वाटर की गाड़ी समझ कर जाने दिया। गाड़ी सीज करने के लिए दो बार हॉन बजाया। अलो भाई, गाडी सीज हो गई वेरी गुड, आजाओ पार्टी करते हैं यह कब से आमें पॉलो कर रहे हैं एक काम कर, लेट मेले ठीके स्ट्रेट, स्ट्रेट चाल लेट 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 ले स्ट्रेट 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 तुझे क्या लगा, तु मुझे यहां फॉलो करते हुए आया है? नहीं, मैं तुझे यहां लेकर आया हूँ शिकार करने के लिए शेर हिरन का पीछा जंगल में करता है हिरन खुझ शेर को ढूंडते हुए पहली बार इस चंद्र के अड़े में आया है जब तक यह सूरज रहेगा तब तक यह चंद्र भी यहां रहेगा भगवान के एक दिन में राहुकाल यमगंड काल गुलिक काल के लिए केबल साड़े चार घंटे दिये हैं बाकी के साड़े उन्निस घंटे जो हैं वो सिर्फ चंद्र को ही मिले हैं काल चक्र की डौर सिर्फ मेरे आतों में है मा की किसम खाकर कहता हूँ, मुझे आपकी तरह बोलना नहीं आता इसलिए अपनी स्टाइल में ही आपको समझाता हूँ मैं हमेशा वक्त का इंतिजार करता हूँ और सही समय पर वार करता हूँ बज किया तो तेरी किसमत, वारना सीधा उपर, आजा, आजा हाथ पैर तोड़ता है, गर्दन मरोड़ता है, जो भी इससे लेता पंगा, उससे नहीं छोड़ता है भी माते भी माते वॉपरता है, वारना सीधा यिमाओा इमसे है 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 तो अफिएज़ किया एफिएफ जा सカ enforced टि लाओं पल भ वहाँ लुब कर लाँ सुषंप लगा हम लाँ सक्टार्स भ्यवर लोपष़ लुब कर लेहां लोगर मुंच़ लुब Über लिवाँ लिवाँ लेक अड़िविंवर लिवाँ सिह मुंच़ लेकर लिवर झाल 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 आखिर तुम्मारी मेरे से क्या दुश्वनी है हमारे कुल देव लक्षमी नारायनर सिंभा जी उन्होंने हिरन ने कक्षप का वद्ध किया था मतलब मैं भी वही करूँगा क्या थाहाू ज्रियो देछ चे सुड़ी कर दो करो दो अका हम रहे नह आसा है कर दो करं। कर दो कर दो कर दो हर माबाब चाहता है कि उसके बच्चे डॉक्टर बने किसी की जान बचाएं लेकिन अपने भतीजे के हाथों खून करवाने वाले आप अकेले जाजा हैं भगवान किसी की जान लेते हैं तो कहा जाता है कि दुष्ट के संगार के लिए अवतार लिया एक राजा खून करता है तो कहते हैं राज जी की भलाई के लिए ऐसा किया और जब पुलिस एंकाउंटर करती है तो उसे समाज से गंदगी हटाने का नाम दिया जाता है यहाँ तुमने जो किया है वो सिर्फ खून है ये किस ने कहा मेरी आत्मा ने जब भी मैं किसी का खून समीन पर पहते हुए देखता हूं तो पता नहीं क्यों ऐसा लगता है जैसे कि कोई पाप कर रहा हूं समझ में नहीं आता कि किस का खून कर रहा हूं और किस लिए कर रहा हूं हिरन पैदा होते ही खेलना शुरू करता है और शेर पैदा होते ही शिकार करना शुरू कर देता है मैं हिरन की तरह ना खेल कर शेर की तरह शिकार क्यों कर रहा हूं ये सवाल करोगे तो इसका जवाब तुम्हें नहीं मिलेगा तुम एक शिकारी हो और तुम शिकार ही करोगे मुझे ये रामार नहीं सुननी जर्फ इतना जानना चाहता हूं कि मैं खून क्यों कर रहा हूं करमननेव अधिकारस्ते माँ फलेशु कpage चन कहा जाता है मैं खून करवा रहा हूं और तुम खून कर रहा हूं पाप पूरे का हिसाब किताब मत देखो, वो सब मुझ पर छोड़ दो, अभी तुम जाओ नहीं, जवाब नहीं मिलेगा तो मैं नहीं जाओंगा मुंबही के नलों में चाहे पानी आए या ना आए, लिकिन गलियों में खून की नदिया जरूर बह रही है कुछ दिन पहले ही बलराम जी की भी इसी तरह से हत्या हुई थी, और ये दोनों ही भूपते जी से जुड़े हुए थे इन दोनों की हत्या एक ही तरीके से होने की वज़ा से, इन दोनों खून का हत्यारा एक ही है, ऐसा माना जा रहा है आपका क्या कहना है सर, मैं यूनिफॉर्म देदू क्या, आप ही इन्वेस्टिकेशन कर लीजे, हमारा काम आप ही कर रही है न, इसलिए ऐसा कह रहा हूँ, अपडेट्स मिलते ही मैं इन फॉर्म कर दूँगा, इस तरह हवा में तीर चला कर लोगों को मिसगाइड मत ऐसी चाबी कौन यूज करता है जरा बताएंगे? सर, वो सीजर्स है चंद्र और बलराम को मारने वाला एक मर्द की आउलाद ही है हम लोगों के सपनों में आते हैं तो सब तर के मारे अपना बिस्तर गिला कर देते हैं तेरी कसम चंद्र उसे महर कर शंक बजाकर उसकी लाश पर अपने आदमियों को डंक नका डंक नका करके पूरे दिन नच्वाओं का अभी तक पहला ही केस सॉल नहीं हुआ है उपर से एक और खून हो गया आप आखिर कर के रहे हैं आप से जब मैं पहली बार मिला था तो आपके अंदर का जुनून देख कर मुझे लगा आप ये केस दस दिन में सॉल्व कर लेंगे खूनी बहुती चलाख है सर खून करने से पहले अच्छी तरह से प्लान करके एग्जेक्यूट करता है सर मंत्रियों से भूपती के लोगों से कितना प्रेशर आ रहा है पता है अगर आप से ये केस सॉल नहीं हो पा रहा है तो बता दीजिए एक हथे की महुलत दीजिए सर वन वीक, माइंड इट, देट सॉल आज किसी को नहीं छोड़ूंगा एक है बाबा ये तो आफिस में भी कार में बैठा है आज किसी को नहीं छोड़ूंगा जान से मादूंगा ब्रेक फेल हुई गाड़ी की तरह क्यों पेशा रहे हो आज अक्सिडेंट हो कर रहेगा तुम्हें चेर चाहिए क्या बैठने के लिए लेकर बैठ जाओ ये हाथ में क्या है तुम्हारे हाथ में सूट नहीं कर रहा है नीचे रख दो अब बोलो बात क्या है चार मेरे चार गाड़िया सीज कर दी हैं आप लोगों नहीं तुम्हें पैसे नहीं बारे होंगे इसलिए सीज कर दी गई अरे किसे आंडू-पांडू ने पैसे बारे नहीं होंगे तो उसके बदले में मेरी बैंड काई को बजा रहे हो ये उन आंडू-पांडू लोगों से ही पूछो खेर चोड़ो ये एक आफिस है क्या ये बुला आए बुला ना अरे उसके बापको बुला नहीं तो तेरे बापको बुला आज मैं सब को देख लूँगा इधर आना वैक्की जिना आना बहुत बड़ा सूर्माई क्या इसे लोगों को अंदर क्यों आने देते हो तुम क्या कर रहे थे भाई आपी ने तो कहा था कि हाथ पैर काटके आना काटकर आ गया भाई उसका सिर छोड़ कर आया हूँ जिन्दा रहने के लिए किसका सर, सर भेड का या बकरे का तुम जयसों का वो कही को नो टंकी कहीं के लोन मांगते वक्त हाथ पैर पकड़ लिते हो जब वसूली का वक्त आता है तो इधर उधर भागते हो और उल्टा यहां आकर हमें सुनाते हो तुम लोगों के हाथ पैर नहीं काटेंगे, तो और क्या काटेंगे? करेक्ट सर, भाई यह पकड़ी है, सर हाँ, ज्यादा मत जुको वरना पैंट फट जाएगे सर, ना मेरे को गाड़ी चाहिए और ना कुछ और यह मेरे दो पैर और दो हाथ बहुत ही मस्बूत है, घाट को पर से लेकर वर्सवा तक और फिर वर्सवा से लेकर घाट को पर तक, मेट्रो से ही सफर करूँगा, चलता हूँ सर तुम अभी तक खड़े की हो यहाँ पर? जा रहा हूँ ना सर जाओ जाओ गार बार सब बेचना पड़ सकता है, गाड़ी लेने के बाद लोन टाइम पर भरियेगा ए वैंकी, जी भाई, हमारे सीजर के परिवार में कौन-कौन है? जहां तक मुझे पता है, उसके चाचा है बस उनसे बोल देना कि मुझसे आकर मिले, ठीक है भाई तक मुझे पता है, बस तक मिले, लगता है, कोई दूसरा बिजनेस कर रहे हैं आपके पास सीजर्ण करने के अलाबा दूसरा कुछ नहीं कर रहा हु भाई मैं फायनांस का काम लेगली कर रहा हूँ, लेकिन तुम जरूर कुछ इलेगल काम कर रहे हो अ नहीं भाई मुझसे जूट बोलने की ज़रूरत नहीं, मैं सच जान चुका हूँ काली कहां लेकर जा रहा है, कसाई खाने में मार क्यों रहे मुझे तम, ये मेरी अपनी स्टाइल है ये का मेरे मालिक ने दिया है, मैं उनको फोन लगाता हूँ, आप बात कर लीजे कुछ लोगों ने गाड़ी रोक? निये चांसी, कॉहन है ये कॉन talent हूँ, ये जानकर क्या करोगे तेरह मेरे धन्दे से क्या संबन्द है ये बता तुससे ये द्दे से मेरा कोई संबन्ध नहीं है, संबन्ध मेरा को माता से हूँ गव माता हमारी माँ है इसलिए हम उसकी पूझा करते हैं हम सिर्फ पानी भाशा मिट्टी के लिए नहीं लड़ते हम गाय के लिए भी लड़ते हैं हमें सिर्फ अपनी मां का कर्ज ही नहीं भारत माता का भी कर्ज चुकाना है गाय के बारे में इतना बोल रहा है मतलब तो वर गीद्र धंकियों से हम डर जाएंगे ये समझ रहा है क्या तो जो मुझसे नहीं डरते हैं बोलने वाले सभी मिट्टी में मिल चुके हैं गाय का अपमान करना या कसाई के हाथ बेचना तोनों गलत है अगर हमारे धंदे में टांग अड़ाया ना तो तेरे सर को धर्च अलग क हिम्मत है तो फोन पर बात करने की बजाए मेरे सामने आ, मेरे दर्शन होते ही तू हमेशा के लिए सन्यास ले लिएगा ए सीजर आ भई गाड़ी को लेकर गाओ शाला में जाओ ओके बोल किसने मेरी गाड़ी सीज की हई, दस साल से इस शहर में मैं लोन की गाड़ीयों का धंधा करते आ रहा हूँ मैं इन्वाल हूँ या जानने के बाद कोई बैंक मुझसे पूछने तक नहीं आती और एक मामुली सा ओफिस खोल कर छोटी मुटी गाड़ीयां सीज करके तू मुझसे पंगा लेने चला है ए भूपती, आज तक मैं अपनी फाइनन्स की वी गाड़ीयों को ही सीज करता आ रहा था वाइक से भॉय गार्यों का धंदा दंदा है कहे रा ता ना आज से समझ ले, तेरा नही रहा ऑदल ख कीतरो थे अब ये धंदा मेरा है और आज से तेरा मेरा शुरू आज से क्यूँ? अभी से शुरू मैं खुद आता हूं तरह अटे पर है घाडी विकाल ये गाड़ी को बेच देना है, ठीक है भाई, सबज गए न हाँ, नमस्ते भाई, भाई गाड़ी में आप सीजर से बात कर रहे थे अपने धंदे के बारे में, कोई खास बात तो नहीं है भाई, दोनों चाचा बतीजों को ये सब खेल लग रहा है, तुम दोनों क्या कर रहे ह हो, और वो क्या कर रहा है, क्या है ये सब, हम आप से बात चुपाने का कोई मतलब नहीं है, अपने काम के प्रति शरद्धा की वज़े से, भगवान के प्रति द्रढ़ विश्वास होने की वज़े से, गाउवाले उन्हें बहुत मानते थे, और यही उनकी मौत का कारौण नमस्ते पंडी जी ओहो भूपती जी नमस्ते नमस्ते कैसे हैं आप आज कल कुछ ठीक नहीं लग रहा है पंडी जी क्यों क्या हुआ बताइए चाहें तो आप पूजा आरापना करवाएंगे यही ना इनसे कुछ नहीं होने वाला है पंडी जी मेरी परेशानी दुर करने के आपको मुझ पर थोड़ी द्याद रिष्टी दिखानी होगी तुम अपने पिता जी की जमीन के बारे में पूछ रहे हो ना पंडी जी बहुत समझदार है आप तो जानते ही हैं इस जमीन का हकदार मैं ही हूँ एक शलोक है सुनो वने रने शत्रू जल अगने मत दे हैं मु जानते हो चंद्र उस जमीन की एक बुरी मिट्टी, एक पत्थर बेचने से लाखो लाखों मिलेगा। सोच कर देख, दस सेकर जमीन, करोड़ो करोड़ो रुपे है उस पंडित को तुम्हें पैसों का लालज देखर फिर से पूछना चाहिए था आरती की थाली में एक दो रुपे देखने वाल आदमी इतनी बड़ी जायदाद छोड़ेगा? नहीं छोड़ेगा बेकार में तुम उस जगह को, मंदिर के नाम होने दोगे क्या? मंदिर के नाम मैं नहीं होने दूगा, वो मेरे बाप की जायदाद है, मुझे मिलनी चाहिए कोई छोटी बोटी चीज नहीं है जो मैं आसानी से छोड़ दूँ इतने दिन तक चुप था, अब चुप नहीं रहूँगा कहा है बलराम? दूसरों के भविश्य का आइना होने वाले मेरे भाईया का एक दिन उसी आइने में अपने बेटे का भविश्य नजर आया बेटे के हाथों से कई खून होंगे और वो बुराई के रास्ते पर चलेगा ये जानने के बाद उसे रोकने का समय मेरे भाईया के पास नहीं था नमस्कार पंडी जी प्रडाम पंडी जी नमस्ते देखें पंडी जी जर जोरू जमीन अगर कोई खोता है तो उसे बहुत दुख होता आपको पता ही है इसलिए उस जमीन को खोने के दुख में मैं आपसे घलत पेशा है मुझे ख्शमा कीजी और इसे स्विकार कर लीजिए बगवान आपका भाला करे आई शुमान भाला मुझे आपसे कुछ बात करनी है प्लीज आईये ना पंडी जी आईये ना चाचा जी मुझे वो चाहिए पंडी जी यह मामूली दस्टेकड की जमीन रखकर आप क्या करेंगे इसकी जगह में आपको एक बहुत बड़ी जगे भेजना चाहता हो मतलब मतलब आज के बाद हम कहां जाएंगे क्या करेंगे तो कुछ नहीं पूछेगा और जो मैं कहूंगा तो वही करेगा जिसके चरित्र के बारे में आपको अनमान है उसके जीवन का रखत चरित्र यह है सर हेई जी भाई सुचा था दो चार गाड़ी सीजकी होगी यहां तो पूरा गाड़ियों का भंडार है उसने तो बहुत माल छापा होगा हां भाई वह है कहां आप आ रहें यह पता चलते ही भाग गया होगा वह तो डरपोग निकला भाई वह डर कर भागने वाल आपमी नहीं है सामने खड़े होकर सामना करने वाल आपमी है मैं आ रहा हूं यह पता होता तो वह जरूर मिलता वह जलते हैं कौन है वाँ इधर आ रहें तु पंडित का भाई है ना तु अभी तक जिन्दा है यह हम नर्सिम्हा के भक्त हैं हमें बचना भी आता है और दुश्मनों को मारना भी मतलब बलराम और चंदर अगر मैंने शीजर के बारे मैं से बता दिया है क्या सोच रहा है तू बलराम और चंदर को अकेले भारा था या तेरे साथ को Märrays किसी और की क्या जरूरत है मैंने यही उसे मारा है एक को रास्ते पर काट कर फेंक दिया और दूसरे को उसी के गोडाउन में तेरहमी से मार डाला और अब तुझे तुझे भी यहीं पर वार कर दूँगो अब इसके साथ ही को ढूड़ने के ज़रूरत नहीं वह खुद ही आजाएगा चाचा आज के बाद हम कहां जाएंगे क्या करेंगे तुझ नहीं पूछेगा और जो मैं कहूंगा तुझ वही करेगा अब अब देख बिटे आज से मैं ही तेरा चाचा हूँ और मैं ही तेरा पिता भी भूपती ने इनहें मmoset जिसके चरित्र के बारे में आपको अनमान है उसके जीवन का रखत कर चरित्र ये है सर कि यहाद तुमने जो किया है वह सिर्फ खून है ये किस ने कहा हिरन पैदा होते ही खेलना शुरू करता है और शेर पैदा होते ही शिकार करना शुरू कर देता है मैं भी हिरन की तरह खेलता शेर की तरह शिकार क्यूं कर रहा हूं ऐसा सवाल करोगे तो इसका जवाब तुम्हें नहीं मिलेगा तुम शिकारी हो और शिकार ही करोगे मैं खून करवा रहा हूँ और तुम खून कर रहे हो ये पाप पुन्नी का हिसाब तुम मत देखो वो सब कुछ मुझ पर छोड़ दो जब सवाल अपने आप पैदा होते हैं तो उसका जवाब भी अपने आप ही मिलता है अभी बहुत से काम को अंजाम तुम्हें देना है जब तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा मेरा प्रण भी पूरा हो जाएगा सीजर भाई अब सोज मनाने से कोई हुई चीज वापस नहीं मिलती नहीं भाई चाचा शेर को भी मात देने की हिम्मत रखते थे ऐसे में वो इतनी आसानी से मर गए मुझे यकीन नहीं हो रहा है दो खून भाई दो खून उन्होंने मुझे खून क्यों करवाए ये बताने से पहले ही वो मारे गए वो मारे गए इतना ही तुम्हें पता है लेकिन वो क्यों मारे गए ये बात मुझे पता है क्या पता है आपको इतना ही नहीं तुम कौन हो तुमारे पिता कौन है तुमारा गाओं कौन सा है मुझे सब पता है ये है कहानी मुझे पता है मुझे सब पता है तुमारा गाओं कौन है तुमारा ग्यास तुमारा गाँं कौन है इता है भी इप बसुप नगे, मुझे वने एन अल्ली फाइलेंस के कार शेड में लेकर आए है जल्दी आओ कहा आ तुम लोग खो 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 खो, खो खो, खो, खो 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 खिर 15 अट exciting लिएबसे टे जए हैं। सब लोग आ गए ना चलो जली चलो ए डरपोक चुए की तरह क्या फटफड़ा रहा है बचने के लिए बिल ढूल रहा है क्या बचने के लिए और मैं ए तु जानता ने में क्या चीज हूँ गाड़ यां सीज करने वाला एक मामूली आदमी होकर तु मुझे सीज करके यहां ले आया बता कितने पैसे लिए किसके कहने पर किया मैं उसे यहीं गाड़ दूंगा ए भूपती मैंने बलराम और चंद्र को मार कर तेरे दोनों हाथ काड़ दिये अब बता तु अकेला मेरा क्या कर लेगा क्या कहा एक छोटा सा सच बताया तो तू टेंशन में आ गया अब तेरी धुलाई करूँगा तो पूरा वाइब्रेट होगा ए चंद्र बलराम को मारने वाले उस पंडित के भाई को मैंने टपका दिया तेरा उनसे कोई रिष्टा ने फिर तु आए उनसे खून का रिष्टा है मेरा उनके खून से शुरू हुआ था तेरे खून पे खत्म होगा तो खून का रिष्टा है उनसे एई, कहता है पंडित से कोई खून का रिष्टा है, क्या रिष्टा है पता चलने तक सांसे नहीं रुखनी चाहिए, और पता चलते ही सांसे नहीं चलने चाहिए आपने चाहिए प्रूंग संव बन्टायरा को और गिर हो मैं कर दोके हिर्दा epic ुई आई थारी। झाल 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 करे काहिए गस जुष झालाँ। परहोग सो अननना ज्युमे। प्रिंकारा ओंकारा दीराया बीराया जै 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 खरमाया दर्माया दीरा दुष्क निक्राइ जै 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 सीने से लगाकर प्यार करने वाले मेरे पिता को मार दिया बलकों पर पिठा कर जान छड़कने वाले चाचा को मार दिया जानना चाएता है मैं कौन हूँ बाप का नाम नर्सिम्हाचारी चाचा का नाम पहलाचारी विश्नू-पुरगॉ झाल झाल पहले दोनों खून मैंने बिना कुछ जाने हुए किये लेकिन ये खून मैंने चान भूच कर किया है हम इस भूपती के दुश्मन पांडों की तरहा सिर्फ पांच नहीं है कवरवों की तरहा स्काइकडों है ये उसी ने कहा था उन्हीं में से किसी ने ये मारा ऐसी केस फाइल करूँगा लोगों की जाने लेने वालों की तुमने जान लेकर बहुत से लोगों की जाने बचाई है ये खून नहीं है संघार है मुझे तुमसे कुछ कहना है क्या अपने पापा से कहो वो लोन भर दें हेलो भाई एक डील है थोड़ा सा रिस्की है इस राज में पॉलिटीशन्स कॉर्पोरेटर और कुंडे सेलिबिटीज और बहुत सार एफ याई पी लोग हिसाब लगाए तो कुल तीन हजार गाडियां उन्हें सीज कर पाएंगे क्या भाई इस वन एंड उनली कंपनी के जरिये ही तुमारा कॉंट्रैक्ट कंप्लीट हो सकता है ये जानकर ही फोन किया है तुमने देल मंजूर है इन तीन हजार गाडियों को सीज करने के लिए अपने पुराने सीजर की जरूरत पड़ेगी इस वन एंड थाद सीजर के लिए झालने सीजर को सीजर भाई सीजर बाचिस्वाक्प्स सीजर कॉंट्यों